गरीब घर की अमीर नौकरानी। रत्ना के पास एक वक्त बहुत ही पैसा था। अचानक पति के काम में घाटा होने के कारण पैसे आने बंद हो गए। देख कमला, अब तू काम करना बंद कर दे। कैसी बात कर रही हो दीदी, आपका काम तो मैं कभी नहीं छोड़ सकती। बारह साल आपके घर से कमाया है, इतना कि खुद का घर बना लिया, गाड़ी ले ली। आपका घर तो मेरे लिए लकी है। लेकिन अब मेरे पास पैसे नहीं है। जो पैसा मैं तुम्हें दूंगी उसका मैं रोज़ का सब्जी और घर के खर्चे के लिए यूज़ करूँगी। कमला, अब तो कोई और घर देख ले। कैसी बात कर रही हो दीदी, मेरे बुरे वक्त पर आपने कितना साथ दिया था, तो क्या मैं आपके बुरे वक्त पर साथ नहीं दूंगी? मैं हूँ ना, और मुझे विश्वास है कि भैया का काम अच्छे से चल पड़ेगा। पर मैं तुम्हें अभी पैसे नहीं दे पाऊंगी, रत्ना ने कहा। अरे कोई बात नहीं दीदी, मैंने पैसे मांगे। रत्ना के घर कमला काम करना चालू रखती है। और एक दिन, दीदी बर्तन नहीं है मांजने के लिए। ओ हाँ, कल खाना ही नहीं बना था। और कोई बात नहीं, तू जा। कोई बात नहीं दीदी, मैं झाड़ू ही लगा देती हूँ। कमला झाड़ू लगा ही रही होती है कि रत्ना की पड़ोसन देख लेती है और घर आ जाती है। अरे रत्ना, कैसी हो? सुना है तुम्हारे पति का कामकाज सही नहीं चल रहा है, बच्चों का फीस भी नहीं दे पा रही हो। अरे जब इतनी भूखमरी पड़ी है तो घर का काम खुद क्यों नहीं करती? नौकरानी का ठाट भी रखी हो और बाहर हल्ला भी मचा रखी हो। रत्ना के आंखों में आंसू आ जाता है। कमला बोल पड़ी, मैं काम कर रही हूँ तो आपका पेट क्यों दर्द हो रहा है? जीवन भर तो खुद को नौकरानी बनाकर रखा, इतना पैसा रहते हुए भी कभी काम वाली को कुछ नहीं दिया। दीदी ने मेरे लिए कितना कुछ किया है। मेरे बच्चे पढ़ लिख कर कुछ बने हैं तो रत्ना दीदी के वजह से। रत्ना रोते हुए कमरे में चली जाती है। अगले दिन कमला देर से आती है। कमला, मैंने आज काम कर लिया है, वैसे आज इतना देर कहाँ लग गया? कुछ नहीं दीदी, बेबी के स्कूल गई थी ना। रत्ना को हैरानी हुई कि कमला उसके बेटी के स्कूल क्यों गई, पर क्यों? रत्ना ने पूछा। दीदी, बेबी के फीस जमा करने थे ना, मैंने जमा कर दिए। पर तुम्हारे पास इतने पैसे कहाँ से आए? रत्ना पूछती है। दीदी, मैंने अपनी बेटी के शादी के लिए कंगन बनवा के रखे थे, बेच दिए वो। रत्ना को बहुत दुख होता है। और क्योंकि क्यों किया तुमने ऐसा? मैं तुम्हारा कर्जा कैसे चुकाऊंगी? अरे दीदी, मुझे भैया का पता है, वो बहुत मेहनती हैं, जल्दी ही सब अच्छा हो जाएगा, तब दे देना। वैसे भी अभी मेरी बेटी की शादी में बहुत समय है। रत्ना कमला का हाथ पकड़ लेती है और कमला भी सहारा देती है कि वो है। सुनिए ना, घर बेच देते हैं। अरे नहीं नहीं, एक ही तो छत है, वो भी नहीं रहेगा। अच्छा तो रिश्तेदारों से पैसे मांगते हैं, रत्ना का पति बोला।
बुआ को फ़ोन महेश करता है। अरे महेश, क्या हो गया? सुना बड़ा नुकसान हो गया है। भाई बड़ा बुरा समय होता है पैसे के बिना। हाँ बुआ, इसीलिए तो फ़ोन किया, कुछ पैसे चाहिए थे। अरे कैसी बात कर रहा है, मेरे पास कहाँ पैसे हैं, सब पैसा तो घर बनवाने में ख़त्म हो गया। अच्छा मैं फ़ोन रखती हूँ। ऐसे ही सभी रिश्तेदारों ने अलग-अलग बहाना करके पैसे नहीं दिए। तभी कमला आ गई हाथ में पैसे लेकर। अरे कमला, इतने पैसे कहाँ से आए? दीदी मेरा आदमी गुजर गया ना, उसी के जीवन बीमा के पैसे आए, मैंने रखे थे, लेकिन आप ले लीजिए, काम बन जाएगा तो वापस कर देना। रत्ना पति की तरफ देखती है, पति को भी किसी भी हालात में पैसे चाहिए थे, वो हाँ कर देता है और वहाँ से चला जाता है। कमला, हम गरीब हैं ना, जाने तुम्हारा कर्जा वापस भी कर पाएंगे या नहीं, तुम इतना क्यों कर रही हो? लौटा दोगी दीदी बहुत जल्दी, क्योंकि मैं जानती हूँ जहाँ ईमानदारी होती है वहाँ लक्ष्मी का वास होता है। रत्ना कमला को बहुत मानने लगी थी। एक दिन, मम्मी दूध दो ना। बेटा दूध तो नहीं है, राशन का एक दाना भी नहीं है। कमला जब आती है, रत्ना कहती है, कमला दो दिन काम पर मत आना, मैं घर जा रही हूँ, मैं घर पे नहीं रहूँगी। दीदी कहाँ जा रही हो आप? कमला, मायके जा रही हूँ। अब तुमसे क्या छुपाना कमला, घर में राशन का दाना भी नहीं है, मैं फिर भी रह लूँगी, पर बच्चे बिना दूध के कैसे रह पाएंगे? मैंने सोचा कुछ दिन के लिए मम्मी के पास चली जाती हूँ। फिर उसके बाद दीदी, वो नहीं सोचा रे। दीदी एक बात बोलूँ, बुरा तो नहीं मानोगी ना? अरे नहीं नहीं दीदी, मेरे पास काम है आपके लिए, देखिए थोड़ा काम आपको भी कर लोगी तो भैया का मदद मिल जाएगा। लेकिन मैं क्या कर सकती हूँ कमला, बच्चे अभी छोटे हैं, कहाँ जाऊँगी? अरे दीदी मैं काम लेकर आऊँगी, आप घर पर बैठे कर सकती हो और रोज़ के रोज़ पैसे भी मिलेंगे। अगले दिन कमला ढेर सारी अगरबत्ती का मटेरियल लेकर आई। दीदी सौ अगरबत्ती घर पर बनाओ और शाम को पैसे रुपीस दो सौ रुपीस पाओ, है ना? रोज़ के सब्जी भाजी का बेस्ट स्कीम। रत्ना रोने लगती है। कमला कभी सब्जी उठा लाती तो कभी टॉफ़ी बच्चों के लिए। घर अब ठीक से चल रहा था कि एक रोज़, रत्ना ओ मेरी रत्ना, हम लोगों के दुख का समय नहीं रहा, ये देखो इतना बड़ा ऑर्डर मिला है, और तो और एडवांस में पैसे भी, बस दो महीने में सब पहले जैसा हो जाएगा। रत्ना भगवान का शुक्रिया करती है और अगले दिन कमला को सब बताती है।
अरे दीदी, मैं ना कहती थी सब पहले जैसा हो जाएगा। देखिए आप दीदी, आप भगवान का छोटा सा कीर्तन करवा लो और सारे रिश्तेदार को बुला लो, सबका आशीर्वाद भी मिल जाएगा और सबको पता भी लग जाएगा कि आप लोग अब अच्छे हो गए हो। रत्ना को कमला की बात अच्छी लगी। वो सभी को बुलाती है और कीर्तन रखती है। कीर्तन के दौरान रत्ना कमला से कहती है, कमला थोड़ा फूलों की डलिया उठा के दे दे। कमला देने ही वाली होती है कि बुआ टोकरी छीन लेती है। नौकरानी कहेंगी, चल हट यहाँ से। कमला जल्दी से वो टोकरी बुआ के हाथ में दे देती है, माफ़ करना बुआ जी, और वो अंदर चली जाती है। जब काफ़ी देर तक कमला नहीं दिखती तो रत्ना बुलाती है, कमला कमला। बुआ जी कमला को देखा क्या? हाँ डांटा है मैंने उसे। नौकरानी हो सिर पर चढ़ रही थी, देख अंदर गई होगी, कहीं कोई चोरी चकारी ना कर रही हो। रत्ना को बुआ की बात पर बहुत गुस्सा आता है, लेकिन वो कुछ नहीं कहती। अरे दीदी आप अंदर क्यों आई? आप पूजा करी, मैं मुन्ने को देख रही हूँ। क्यों तू पूजा नहीं करेगी? मैंने कर लिया है, जा पंडित जी बुला रहे हैं। अरे नहीं नहीं दीदी, कैसी बात कर रही हो। रत्ना कमला का हाथ पकड़कर सबके सामने लाती है, आरती दिलाती है और कहती है, मेरे बुरे वक्त पर किसी ने मेरा साथ नहीं दिया, तब ये कमला ही थी जिसने मुझे थामा। मैं आज जो दोबारा खड़ी हो पाई हूँ वो सिर्फ कमला की वजह से। मैं तो कहती हूँ मेरे जैसे गरीब को ऐसी अमीर नौकरानी मिल गई कि मेरा कोई अच्छा कर्म ही रहा होगा। दीदी मैं जो जो भी हूँ वो आप ही के कारण तो हूँ। दोनों गले मिल जाती हैं और देखने वाले देखते ही रह जाते हैं। Thank you so much.